J D S kitchen channel में आप सभी स्नेही जनों का हार्दिक स्वागत करता हूं, अभिवादन करता हूं। देवियों और सज्जनों, आज हम बनाएंगे जामनगर का फेमस स्ट्रीट फूड घुघरा। ये गुजराती घुघरा बाहर से खस्ता है, क्रिस्पी है, स्पाइसी है, टेस्टी है, कलरफुल है और डिलीशियस है। गुजराती में घुघरा और हिंदी में गुजिया के लिए हमें चाहिए एक चौथाई कप हरे मटर, एक गाजर और वन थर्ड कप कोकोनट को हमने फाइनली चॉप कर लिया है। और ये है घुघरा यानी कि vegetable gujiya में लगने वाले मसाले। दो हरी मिर्च जिसको हमने रफली क्रश कर लिया है और आधा टीस्पून ब्लैक पेपर, एक टीस्पून बड़ी सौंफ, एक टीस्पून खड़ा धनिया, एक टीस्पून जीरा और एक टेबलस्पून सफ़ेद तिल को हमने कोर्सली ग्राइंड कर लिया है। अब एक पैन में डालेंगे एक टेबलस्पून पीनट ऑयल, मूंगफली का तेल एक टेबलस्पून, आधा टीस्पून हींग डालेंगे और हींग के साथ साथ डालेंगे ये दो हरी मिर्च जिसको हमने रफली क्रश कर लिया था। और उसके बाद ये धनिया, जीरा, सफ़ेद तिल, ब्लैक पेपर और सौंफ डालेंगे जिसको हमने क्रश करके रखा था। और इन सभी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे, मिला लेंगे। आधा टीस्पून हल्दी पाउडर डालेंगे और मिक्स कर लेंगे। काजू और किशमिश के छोटे छोटे टुकड़े करके डालेंगे और मिला लेंगे। अब इसमें ऐड करेंगे हरे मटर, ग्रेटेड कोकोनट और कैरेट। दोस्तों, आप फूल गोभी, फ्रेंच बीन्स या कैप्सिकम भी ऐड कर सकते हो। आप अपनी पसंद की कोई भी सब्जी ले सकते हो। स्वादानुसार नमक डालेंगे, सॉल्ट टू टेस्ट, और मिला लेंगे। दोस्तों, ये कलरफुल और टेस्टी स्टफिंग आप समोसा, स्प्रिंग रोल या खस्ता कचौरी में भी यूज़ कर सकते हो। आधा teaspoon red chilli powder add करेंगे और मिला लेंगे। अब एक काम की बात, अगर आपको ये गुजराती घूघरा की रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक करना और व्हाट्सएप और फेसबुक पर मेरी रेसिपी को शेयर करना।
और मेरी नई रेसिपी की जानकारी के लिए मेरी यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन पर क्लिक करना ना भूलें। कवर करेंगे और तीन चार मिनट के लिए धीमी आंच पर पकाएंगे और बीच-बीच में चेक करते रहेंगे। आइए चेक करते हैं। हम इस स्टफिंग को ज़्यादा नहीं पकाएंगे। अब इसमें ऐड करेंगे एक टीस्पून आमचूर पाउडर, जो हमारे स्टफिंग को हल्का सा खट्टापन देगा। और आमचूर की खटास को बैलेंस करने के लिए डालेंगे एक टीस्पून शक्कर, एक चौथाई कप हरा धनिया डालेंगे और डालेंगे ग्रेटेड कोकोनट जो हमने बचा कर रखा था, और मिला लेंगे, अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। और आखिर में चख लेंगे, टेस्ट कर लेंगे। टिपिकल गुजराती स्टाइल का गुजिया का स्टफिंग तैयार है, जो टेंगी है, स्वीट है, स्पाइसी है, कलरफुल है और स्वाद में लाजवाब है। और आखिर में इसमें हम डालेंगे फ्लेवर के लिए आधा टेबलस्पून गरम मसाला। और ये है दो आलू, जिसको हमने स्टीम कुक करके छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लिया है। आलू को डालकर अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे, मिला लेंगे। अब आउटर लेयर के लिए हमने लिया है डेढ़ कप मैदा, आधा टीस्पून नमक डालेंगे और डालेंगे एक टेबलस्पून पीनट ऑयल। मूंगफली के तेल को डालकर मिक्स कर लेंगे। अब ज़रूरत के हिसाब से पानी डालकर एक टाइट डो लगा लेंगे। दोस्तों, अगर आप चाहते हो कि आउटर लेयर क्रिस्पी बने और नरम ना हो तो ऑयल डालने की ज़रूरत नहीं है, बिना तेल का ही आटा लगा लें। देखिए हमारा टाइट डो रेडी है, जिसका टेक्सचर कुछ ऐसा दिखेगा। कवर करेंगे और आधे घंटे के लिए साइड में रख देंगे। अब इस आटे के छोटे-छोटे पेड़े बनाकर चपाती बेलेंगे। ये चपाती ज़्यादा मोटी या ज़्यादा पतली ना रखें। किसी भी गोल ढक्कन को रखकर प्रेस करेंगे और काट लेंगे। इसी तरह से हम सारी पूरियां बना लेंगे। अब इसमें स्टफिंग भरकर घुघरा तैयार करेंगे। स्टफिंग को रखकर किनारे पर थोड़ा सा पानी लगाएंगे ताकि डीप फ्राई करते वक्त गुजिया खुले नहीं। अब इसको हल्के हाथों से दबाकर सील करते जाएंगे और गुजराती घुघरा की टिपिकल डिज़ाइन बनाएंगे।
प्रेस करेंगे, हल्का सा खींचेंगे और फोल्ड करेंगे। ध्यान से देखिए, बहुत ही आसान है। इसी तरह से हम सारे घुघरे तैयार कर लेंगे। और एक खास बात, इस गुजराती घुघरे को पंद्रह बीस मिनट के बाद डीप फ्राई करेंगे ताकि हमारा आउटर लेयर क्रिस्पी बना रहे। अब गैस को ऑन करेंगे और एक पैन में पीनट ऑयल को गर्म करने के लिए रखेंगे। हमारा ऑयल गर्म हो चुका है। अब आंच को धीमी करेंगे और vegetable Ghughra को डीप फ्राई करेंगे। धीमी आंच पर डीप फ्राई करेंगे और बीच-बीच में पलटते रहेंगे। समोसा, कचौरी या घुघरे को धीमी आंच पर डीप फ्राई करने से उसका आउटर लेयर स्मूथ और खस्ता बनेगा। धीरे-धीरे कलर बदलने लगा है। हल्का सा सुनहरा कलर आ गया है। हमारे घुघरा, हमारे गुजिया रेडी है, उसे निकाल लेंगे। इसी तरह से हम सारे घुघरा को डीप फ्राई कर लेंगे। अब इस टेस्टी और डिलीशियस गुजराती घुघरा को हम गर्मा गर्म सर्व करेंगे। ताजे दही को फेंट कर डालेंगे और डालेंगे धनिए पुदीने की हरी चटनी और ये है खजूर इमली की खट्टी मीठी चटनी। इस चटनी की लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी है। थोड़ा सा चाट मसाला और नायलॉन सेव से सजाएंगे। हरा धनिया और अनार के दानों से गार्निश करके सर्व करेंगे। तो देवियों और सज्जनों, आप इस गुजराती फास्ट फूड खस्ता और डिलीशियस घुघरा को जरूर ट्राई करें और आपके अनुभव हमारे साथ शेयर करें। हमारे साथ बने रहने के लिए आपका शुक्रिया। आप स्वस्थ रहे, मस्त रहे, तंदुरुस्त रहे। आपका दिन शुभ हो, मंगलमय हो, इसी कामना के साथ फिर मिलेंगे कुछ ऐसी ही मज़ेदार रेसिपी के साथ। तब तक मुझे आज्ञा दे। धन्यवाद। नमस्कार।